नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
अब आइए हम कुछ प्रश्नों का हल करें जो कि हमारे आधारभूत संकलनों पर ही आधारित हैं, आर्किमिडीज के सिद्धांत पर। एक तुला, एक वेइंग मशीन पर आपका द्रव्यमान 42 किलोग्राम नोट करते हैं। क्या आपका द्रव्यमान 42 किलो से अधिक है या कम है? आइए एक बार इस बात को जरा सोचें। तो सबसे पहले आइए हम एक यहाँ पे आकृति बना लेते हैं ये दिखाने के लिए कि कोई कमरा है। अब देखिए, इस कमरे के अंदर सबसे पहले एक प्रश्न आता है कि क्या कोई तरल पदार्थ है? और आपका उत्तर क्या है? जी हाँ, हमने अभी पढ़ा कि सारी गैस और सारे द्रव तरल पदार्थ होते हैं। यानी कि अगर हम एक खाली कमरे की बात कर रहे हैं तो वहां पे भी हमारे पास एक तरल है और वो कौन सा है? वायु, या फिर हम कहें कि गैस। तो यहाँ पे भी आपके पास एक तरल पदार्थ है। हमें ये मालूम है कि अगर हम यहाँ पे खड़े हैं तो इसका मतलब कि ये तरल पदार्थ जो है हमारे ऊपर एक उत्प्लावन बल लगा रहा है, यानी कि हमारा जो भी वजन नीचे की ओर आ रहा है उस पे उत्प्लावन बल लगने के बाद जो बल बचा, मतलब कि अगर हम कहें कि उत्प्लावन बल B है और हमारा वजन W है, तो जो हमारे पास 42 किलोग्राम की रीडिंग आई थी वो क्या बता रही थी? W माइनस बी, यानी कि हमारा असल वजन जो है वो 42 किलोग्राम से अधिक है। तो उत्तर हम क्या लिखेंगे कि असल वजन, असल वजन बयालीस किलोग्राम से अधिक है, क्योंकि क्योंकि वहाँ उपस्थित वहाँ उपस्थित वायु या कहें कि गैस के कणों की वजह से, कण की वजह से एक उपप्लावित बल, एक उत्प्लावित बल वज़न की दिशा के विपरीत, वज़न की दिशा के विपरीत इस पिंड पर लग रहा है, जो कि आपके लिए ही यहाँ पे बात की गई है, या फिर हम किसी भी पिंड की बात करें, इस पिंड पर लग रहा है। तो आपको उत्तर में ये पूरी बात स्पष्ट करनी पड़ेगी कि असल वज़न जो है वो 42 किलोग्राम से अधिक क्यों होगा, क्योंकि हम यहाँ पे जो वज़न देख रहे हैं वो W माइनस बी है, यानी कि उत्प्लावित बल घटने के बाद। आइए एक और प्रश्न देखें जो कि फिर से एक आधारभूत संकलन पर ही आधारित है। और प्रश्न है, आपके पास एक रुई का बोरा तथा एक लोहे की छड़ है। तो आइए यहाँ पे एक हम बोरा बना लेते हैं और इस बोरे में क्या है, तो अगर मैं यहाँ पे एक बोरा बना लूँ तो कहा जा रहा है कि इस बोरे के अंदर रुई भरी हुई है। और दूसरा हमें क्या यहाँ पे बताया गया कि एक लोहे की छड़ है। तो लोहे की छड़ का क्या माने हुआ कि एक हमारे पास इस तरह से बार है, छड़ का मतलब बार है जो है, जो कि लोहे की है। तो आइए पूरा बना लेते हैं। तो यहाँ पे घनाभ आकार की होगी, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इसको ऐसे बना, ये हो गई लोहे की छड़। आगे प्रश्न में ये कहा जा रहा है, तुला पर मापने पर दोनों का द्रव्यमान 100 किलोग्राम है, मतलब कि दोनों ही वस्तुओं का जो द्रव्यमान है वो 100 किलोग्राम आता है। वास्तविकता में एक दूसरे से भारी है, मतलब वास्तविकता में एक इन दोनों में से भारी है और एक हल्का है। क्या आप बता सकते हैं कि कौन सा भारी है और क्यों? तो आइए एक बार यहाँ पे फिर से उपप्लावकता बल की बात करें, बॉयंट फोर्स की बात करें। तो हमें मालूम है कि बॉयंट फोर्स यानी कि उपप्लावकता बल पूरे के पूरे तल पर लगता है। अब अगर हम इसके और इसके तल की बात करें या फिर हम इसके पृष्ठफल की बात करें तो आप देख सकते हैं कि रुई के बोरे का जो पृष्ठफल है वो लोहे की छड़ के पृष्ठफल से ज्यादा है, यानी कि उपप्लावकता बल ये वाला जो है वो ज्यादा होगा, है ना। तो अगर मैं कहूं कि इसका असल वजन कितना होगा, तो मान लीजिए कि इस पे स्मॉल बी के बराबर उपलावकता बल लग रहा है तो असल वज़न इसका हो जाएगा 100 प्लस बी। और अगर हम रुई वाले बोरे के असल वज़न की बात करें तो वो हो जाएगा 100 प्लस बी। अब चूँकि हमने ये देखा कि पृष्ठफल या फिर हम कह लें कि आयतन रुई वाले बोरे का ज़्यादा है, इसलिए कैपिटल बी जो है वो स्मॉल बी से ज़्यादा है, यानी कि 100 प्लस कैपिटल बी 100 प्लस स्मॉल बी से ज़्यादा है, यानी कि असल वज़न रुई वाले बोरे का ज़्यादा होगा। तो हम यहाँ क्या लिख लेंगे कि असल वज़न रुई वाले बोरे का ज़्यादा होगा, रुई वाले बोरे का ज़्यादा होगा, ज़्यादा। तो इस प्रकार से हम क्या देखते हैं कि हमारे पास एक उत्तर आ गया। ऐसा आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि दो चीजें जिनका वज़न बराबर आ रहा है उनमें से एक असल में भारी है। और आप देखिए यहाँ पे आर्किमिडीज के सिद्धांत से हमने इस बात को भी समझ लिया।